सुख के निधान दोनों भाई जाकर नगर देख आओ अपने सुंदर मुख दिखला कर सब नगर निवासियों के नेत्रों को सफल करू सब लोकों के नेत्रों को सुख देने वाले दोनों भाई मुनी के चरणकमलों की वंदना करके चले बालकों के जुन्ड इन के सौंदर्य की अत्यंत शोभा देखकर साथ लग गए उनके नेत्र और मन इनकी माधुरी पर लुभा गए दोनों भाईयों के तीले रंग के वस्त्र हैं कमर के तीले दुपटों में तरकस बंधे हैं हाथों में सुंदर धनुषबान सुशोभित है शाम और गोर वर्म के शरीरों के अनुकूल अर्थाद जिस पर जिस रंग का चंदन अधिक फबे उस पर उसी रंग के सुंदर चंदन की खौर लगी है सावरे और गोरे रंग की मनोहर जोडी है सिंग के समान कुष्ट, गर्दन, गले का पिछला भाग है, विशाल भुजाए है चौडी, छाती पर अत्यन्त सुंदर गजमुकता की माला है सुंदर लाल कमल के समान नेत्र है तीनों तापों से छुडाने वाला चंद्रमा के समान मुक है कानों में सोने के करणफूर अत्यन्त शोभा दे रहे हैं और देखते ही देखने वाले के चित को मानो चुरा लेते हैं उनकी चित्वन द्रिष्टी बड़ी मनोहर है और भौहे तिर्ची एवं सुंदर है माथे पर तिलक की रेखाए ऐसी सुंदर है मानो मूर्तिम्ती शोभा पर मुहर लगा दी गई है सिर पर सुंदर चौकोनी तोपिया दिये हैं काले और घुंघराले बाल है दोनों भाई नक से लेकर शिखा तक एरी से चोटी तक सुंदर है और सारी शोभा जहां जैसी चाहिए वैसी ही है जब पुर्वासियों ने यह समाचार पाया कि दोनों राजकुमार नगर देखने के लिए आए हैं तब वे सब घरबार और सब कामकाच छोड़ कर ऐसे दोड़े मानो दरिदरी, धन का, खजाना लूटने दोड़े हूं स्वभाव ही से सुंदर दोनों भाईयों को देख कर वे लोग नेत्रों का फल पाकर सुखी हो रही है युवती स्त्रिया घर के जरोखों से लगी हुई प्रेम सहित श्री रामचंद्रजी के रूप को देख रही है वे आपस में बड़े प्रेम से बाते कर रही है है सक्षी इन्होंने करोडों कामदेवों की छबी को जीत लिया है देवता, मनुष्य, असुर, नाग और मुन्यों में ऐसी शोभा तो कहीं सुनने में भी नहीं आती भगवान विष्णों के चार भुजाए हैं, ब्रहमाजी के चार मुख हैं, शिवजी का विकट, भयानक, वेश हैं और उनके पाँच मुख हैं है सक्षी दूसरा देवता भी कोई ऐसा नहीं है, जिसके साथ इस छबी की उपमा दी जाए इनकी किशोर अवस्था है, ये सुन्दर्ता के घर, सावले और गोरे रंग के तथा सुख के धाम है इनके अंगंग पर करोडों और वो कामदेवों को निचावर कर देना चाहिए है सक्षी भला कहो तो ऐसा कौन शरीरधारी होगा, जो इस रूप को देखकर मोहित न हो जाए अर्थात यह रूप जडचेतन सब को मोहित करने वाला है तब कोई दूसरी सक्षी प्रेम सहित कोमलवानी से बोली है सयानी मैंने जो सुना है उसे सुनो ये दोनो राजकुमार, महाराज दशरत जी के पुत्र है बाल राजहनसो का सास सुन्दर जोड़ा है ये मुनी विश्वामित्र के यग्य की रक्षा करने वाले है इन्होंने युद्ध के मैदान में राक्षसों को मारा है जिनका शाम शरीर और सुन्दर कमल जैसे नेत्र है जो मारीच और सुबाहों के मत को चूर करने वाले और सुक की खान है और जो हाथ में धनुषबान लिये हुए है वे कौसल्याजी के पुत्र है इनका नाम राम है जिनका रंग गोरा और किशोर अवस्था है उनका नाम लक्षमन है हे सक्खी सुनो उनकी माता सुमित्रा है दोनों भाई ब्रामन विश्वामित्र का काम करके और रास्ते में मुनी गौतम की स्त्री अहल्या का उधार करके यहां धनुषब्य देखने आए है यह सुनकर सब स्त्रिया प्रसन्न हुई श्री रामचंद्रजी की छबी देखकर कोई एक दूसरी सक्खी कहने लगी यहां वर्जानकी के योग्य है हे सक्खी यदि कहीं राजा इन्हें देख ले तो प्रतिग्या छोड़कर हटपूर्वक इनी से विवा कर देगा किसी ने कहा राजा ने इन्हें पहचान लिया है और मुनी के सहित इनका आदरपूर्वक सम्मान किया है परंतु हे सक्खी राजा अपना प्रण नहीं छोड़ता वह होनहार के वशीभूत होकर हटपूर्वक अविवेक का ही आश्रे लिये हुए है प्रण पर अडे रहने की मूर्खता नहीं छोड़ता कोई कहती है यदी विधाता भले है और सुना जाता है कि वे सबको उचित फल देते हैं तो जानकी जी को यही वर मिलेगा हे सक्खी इसमें संदेय नहीं है जो दैव्योग से ऐसा सयोग बन जाए तो हम सब लोग कृतार्थ हो जाए हे सक्खी मेरे तो इसी से इतनी अधिक आतुरता हो रही है कि इसी नाते कभी यहां आवेंगे नहीं तो विवाह न हुआ तो हे सक्खी सुनो हमको इनके दर्शन दुलब है यह सयोग तभी हो सकता है जब हमारे पूर्वजन्मों के बहुत पुन्य हो दूसरी ने कहा हे सक्खी तुमने बहुत अच्छा कहा इस विवाह से सभी का परम हित है किसी ने कहा शंकर जी का धनुष कठोर है और ये सावले राजकुमार कोमल शरीर के बालक है हे सयानी सब असमंजस ही है यह सुनकर दूसरी सक्खी कोमल वानी से कहने लगी है सक्खी इनके संबंध में कोई-कोई ऐसा कहते है कि ये देखने में तो छोटे हैं पर इनका प्रभाव बहुत बड़ा है जिनके चरणकमनों की धूली का स्पर्श पाकर अहल्या तर गई जिसने बड़ा भारी पाप किया था वे क्या शिवजी का धनुष बिना तोड़े रहेंगे इस विश्वास को भूल कर भी नहीं छोड़ना चाहिए जिस ब्राह्मा ने सीता को सवार कर बड़ी चतुराई से रचा है उसी ने विचार कर सावला वर भी रच रखा है उसकी ये वचन सुनकर सब हर्शित हुई और कोमल वानी से कहने लगी ऐसा ही हो सुन्दर मुख और सुन्दर नेत्रो वाली स्त्रिया समो की समोह रिदय में हर्शित होकर फूल बरसा रही है जहां जहां दोनों भाई जाते हैं वहां वहां परम आनन्द चा जाता है दोनों भाई नगर के पूरब और गए जहां धनुशग्य के लिए रंग भूमी बनाई गई थी बहत लंबा चोड़ा सुन्दर ढाला हुआ पक्का आंगन था जिस पर सुन्दर और निर्मल वेदी सजाई गई थी चारों और सोने के बड़ेबडे मंच बने थे जिन पर राजा लोग बैठेंगे उनके पीछे समीप ही चारों और दूसरे मचानों का मंदलाकार घेरा सुशोभित था वह कुछ उचा था और सब प्रकार से सुन्दर था जहां जाकर नगर के लोग बैठेंगे उन्ही के पास विशाल एवं सुन्दर सफेद मकान अनेक रंगों के बनाए गए हैं जहां अपने-अपने कुल के अनुसार सब स्त्रिया यथायोग्य जिसको जहां बैठना उचित है बैठ कर देखेंगी नगर के बालक कोमल वचन कहके कर आदरपूर्वक प्रभू श्री रामचंद्र जी को यग्यशाला की रचना दिखला रही है सब बालत इसी बहाने प्रेम के वर्ष में होकर श्री रामजी के मनोहर अंगों को छूकर शरीर से पुलकित हो रही है और दोनों भाईयों को देख देखकर उनके हृदय में अत्यंत हर्ष हो रहा है रामचंद्रजी ने सब बालकों को प्रेम के वर्ष जानकर यग्यभूमी के स्थानों की प्रेमकूर्वक प्रशंसा की इससे बालकों का उत्सा आनंद और प्रेम और भी बढ़ गया जिससे वे सब अपनी अपनी रुची के अनुसार उन्हें बुला लेते हैं और प्रत्तेक के बुलाने पर दोनों भाई प्रेम सहित उनके पास चले जाते हैं कोमल, मधुर और मनोहर वचन कहकर श्री रामजी अपने छोटे भाई लक्षमन को यग्यभूमी की रचना दिखलाते हैं जिनकी आग्या पाकर माया लव निमेश पलग गिरने के चौथाई समय में ब्रहमांडों के समुव रच डालती हैं वही दीनों पर दया करने वाले श्री रामजी भक्ती के कारण धनुष यग्यशाला को चकित होकर आश्चर्य के साथ देख रही हैं इस प्रकार सब कौतुक विचित्र रचना देख कर वे गुरू के पास चले देर हुई जानकर उनके मन में डर है जिनके भय से डर को भी डर लगता है वही प्रभु भजन का प्रभाव जिसके कारण ऐसे महान प्रभु भी भय का नाट्य करती हैं दिखला रही हैं उन्होंने कोमन, मधुर और सुन्दर बाते कहकर बालकों को जबर्दस्ती विदा किया फिर भय, प्रेम, विनए और बड़े संकोच के साथ दोनों भाई गुरू के चरण कमलों में सिर्नवाकर आग्या पाकर बैठे रात्री का प्रवेश होते ही, संध्या के समय, मुनी ने आग्या दी, तब सबने संध्यावंदन किया फिर प्राचीन कथाए तथा इतिहास कहते कते सुन्दर रात्री दो पहर बीट गई तब श्रेष्ठ मुनी ने जाकर शयन किया दोनों भाई उनके चरण दबाने लगे, जिनके चरण कमलों के दर्शन एवं स्पर्ष के लिए वैराध्यवान पुरुष भी भाती-भाती के जप और योग करते है वे ही दोनों भाई मानो प्रेम से जीते हुए प्रेमकूर्व गुरुजी के चरण कमलों को दबा रही है मुनी ने बार-बार आग्या दी, तब श्री रगुनात जी ने जाकर शयन किया श्री राम जी के चरणों को हृदय से लगा कर भय और प्रेम सहित परम सुख का अनुभव करते हुए लक्षमन जी उनको दबा रही है प्रभु श्री राम चंद्रजी ने बार-बार कहा है ताग्या अब सो जाओ तब वे उन चरण कमलों को हृदय में घर कर लेते रहें